आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।
बीते 24 घंटे में देश में 7,495 नए मामले आए सामने, 434 कोरोना मरीजों की मौत। देश में कोरोना के नए वेरिएंट के बढ़ते खतरे के बीच तमिलनाडु में ओमिक्रॉन विस्फोट, 33 नए केस से मचा हड़कंप। बहुचर्चित पर्ल घोटाले में सीबीआई की बड़ी कार्रवाई, देश भर से 11 आरोपियों को किया गया गिरफ्तार। उत्तराखंड Congress में सियासी हलचल तेज, Pritamsingh और HarishRawat Delhi तलब। HarishRawat ने कहा, केंद्र में सत्ता हासिल करने के लिए Congress को भी अपनानी होगी बीजेपी की तकनीक। नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं उत्तराखंड बुलेटिन की। उत्तराखंड के चीफ जस्टिस RS Chauhan गुरुवार को सेवानिवृत्त हो रहे हैं। उनके बाद वरिष्ठ न्यायाधीश संजय कुमार मिश्र को उत्तराखंड हाईकोर्ट का कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश की संस्तुति पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ये नियुक्ति की है। जस्टिस संजय कुमार को नियुक्ति से संबंधित केंद्रीय विधि एवं न्याय मंत्रालय के अपर सचिव राजेंद्र कश्यप के हस्ताक्षर से जारी अधिसूचना बुधवार को हाईकोर्ट को प्राप्त हो चुकी है। 24 दिसंबर 1959 को जन्मे जस्टिस चौहान ने उत्तराखंड हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश का कार्यभार 31 दिसंबर 2020 को संभाला था। उत्तराखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस RS Chauhan के सम्मान में नैनीताल हाईकोर्ट बार एसोसिएशन ने एक विदाई समारोह भी आयोजित किया है। भाजपा की विजय संकल्प यात्रा के चंपावत पहुंचने पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने मरोड़ा थान के बाइक रैली निकालकर यात्रा का जोरदार स्वागत किया। इस दौरान लोहा हाट में रामलीला मैदान में आयोजित सभा को संबोधित करते हुए केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने भाजपा सरकार की उपलब्धियां बताई। आगे उन्होंने कहा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में आज दुनिया भारत का लोहा मान रही है और सरकार सैनिकों के हित में लगातार काम कर रहे हैं। इस दौरान सांसद अजय टम्टा ने दावा किया कि भाजपा सबका साथ और सबका विकास के मुद्दे को लेकर चलती है।
जो धनराशि 10 लाख थी उसको 20 किया, जो 15 थी उसको 30 किया, जो 35 थी उसको 40 किया, जो 25 थी उसको 50 किया। इस तरह से हमने इस रेशियो के साथ पर हमने धनराशियां भी वेलफेयर के कार्यक्रमों में आज बढ़ाई। किसी पार्टी को देखने की आवश्यकता नहीं होती। हमने जो यात्रा निकाली है इसके माध्यम से हमने क्या काम किए हैं हम अपनी जनता को बताते हैं। हमने एजुकेशन के क्षेत्र में क्या काम किया, स्वास्थ्य के क्षेत्र में क्या किया, पर्यावरण और सड़कों के क्षेत्र में क्या काम किया, विद्युत के क्षेत्र में क्या काम किया, पर्यटन के क्षेत्र में क्या काम किया। तो हम इस माध्यम से।
अब खबर देहरादून से है, जहां पूर्व मुख्यमंत्री HarishRawat ने यूकेडी नेताओं से मुलाकात की। यूकेडी के केंद्र अध्यक्ष काशी सिंह एरी समेत पार्टी के शीर्ष नेताओं ने देहरादून स्थित HarishRawat के आवास पर मुलाकात की। uttrakhand क्रांति दल के नेताओं की पूर्व सीएम HarishRawat से मुलाकात के बाद राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज हो गई है। आगामी चुनाव को लेकर सभी पार्टियां मैदान में उतर चुकी हैं। वहीं विधानसभा पिरान कलियर से आम आदमी पार्टी अपनी तैयारी तेजी से कर रही है। इस दौरान आम आदमी पार्टी के विधानसभा प्रभारी इंजीनियर शादाब आलम ने कहा कि कलियर में विकास की जरूरत है, जो वहां के विधायक नहीं करा पाए और इस बार जनता बदलाव चाहती है। जनता शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार चाहती है।
देखिए, पुल की समस्या तो यहाँ पे बहुत समय से है। हमारे माननीय विधायक जी जो हैं उनके पास जो काम शुरू होता है ना, वो कम से कम 5-7 साल ले लेता है। अब जैसे कि ये पुल का काम चल रहा है तो लगभग 7 साल से पुल बंद पड़ा है। मेरे दूसरे पुल वालों को मैं निरीक्षण करने के लिए गया था तो मेरी उनसे बात हुई तो पुल वालों ने बोला साहब पेमेंट ही रिलीज नहीं हो रही, इसलिए हम धीरे धीरे काम कर रहे हैं। तो जब सरकारी डिपार्टमेंट आके बंद करके काम करवा रहा है, पैसा नहीं दे रहा कॉन्ट्रैक्टर को, तो क्या होगा? यही होगा। और जो पुराना ब्रिज बना हुआ है उसको भी चालू नहीं कराया गया, जबकि तरीका यह था कि बीच में जो डिवाइडर है, जो बीच में पक्की सड़क है, जो नहर है, जो रास्ता है, हम उसको कन्वर्ट करके कम से कम कार्य चालू कर सकते थे, मगर उस चीज को भी।
विधानसभा चुनाव की सरगर्मियां तेज हो गई हैं। वहीं सभी राजनीतिक दल भी पूरे दमखम के साथ चुनावी मैदान में उतर गए हैं। uttrakhand में भाजपा, Congress और बसपा के साथ इस बार आम आदमी पार्टी ने भी हुंकार भरी है। लेकिन रुड़की की पिरान कलियर विधानसभा में जनता आम आदमी पार्टी को नकारते हुए नजर आ रही है। पिरान कलियर विधानसभा के बाजूएड़ी ग्राम की जनता ने साफ तौर पर कहा है कि आम आदमी पार्टी ने बाहरी प्रत्याशी को उनकी विधानसभा में प्रत्याशी के तौर पर उतारा है। अब देखने वाली बात यह होगी कि आने वाली विधानसभा चुनाव में पिरान कलियर विधानसभा सीट पर क्या नतीजे निकलकर सामने आते हैं और जनता किसे चुनकर लाती है। चलते सुनते हैं, आपको सुनाते हैं कि उन्होंने क्या कुछ कहा।
इस बार हम सरकार चाहते हैं Congress की। मैं गांव बात जोड़ेगा, मेरा नाम शब्बीर है और Congress ने हमारे क्षेत्र में काम अच्छा करा फुरकान आलम ने। हम तो ये चाहे कि सरकार जो आओ तो Congress की आओ।
मेरा कहना यह है कि भी बात आई विकास कार्य की, विकास कार्य तो भाई फुरकान ने भी किया, इतना किया, बहुत ज़्यादा किया, हकीकत है बिल्कुल। घर घर उसने हर चीज़ का छापा मार दिया सड़कों का। ये भी कहना टूट फूट, भाई टूट फूट तो होती है, तो प्रधान कहाँ चले जो बनने वो सुधरो है, उसका सुधार हो करे, ठीक नहीं। रही बात झाड़ू वाले की, फाड़ने वाले की, इनसे कोई ताल्लुक हमारा नहीं है, समझे। ये जो कैंडिडेट आज विधानसभा में फुरकान, उसके विकास कार्य को।
रुड़की कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में Indian space board and research ने साउंडिंग रॉकेट का लॉन्च और टेस्ट का काम किया गया। वहीं अंकित चौधरी ने अपनी टीम के साथ मिलकर ये कोशिश उत्तराखंड में पहली बार की है। इस दौरान उन्होंने कहा कि लोगों को विज्ञान की आधुनिक तकनीकी से अवगत कराया है और इस कार्य में रुड़की कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के चेयरमैन श्री SK Gupta ने अपना पूरा सहयोग दिया और अपने परिसर में स्पेस लैब को स्थान प्रदान किया।
एक एलुमनाई स्टूडेंट हैं जिन्होंने हमारे यहाँ एक research lab, space innovation research lab के लिए एक लैब स्थापित की है हमारे कॉलेज के अंदर, रुड़की कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में ही। और इसके अंदर ये बच्चे कार्य कर रहे हैं और बाहर से भी स्टूडेंट्स आते हैं यहाँ पर उस टेक्नोलॉजी पे काम करने के लिए। स्पेस में जाने के लिए रॉकेट्स बनाए जाते हैं और उन रॉकेट्स को लॉन्च करने की कोशिश की जाती है कि कितने स्पीड पर और कहाँ तक जा सकता है, वो ट्रेजेक्ट्री फाइंड करते हैं। तो एक तरीके से ये जो है एक एक्सपेरिमेंट का हिस्सा होता है। इसमें बच्चे ने जो है अभी एक रॉकेट जो बनाया था, ये रॉकेट जो है लगभग 2.5 किलोमीटर ऊपर तक जा सकता था, सक्षमता अभी आप लोगों ने देखा भी होगा, ये ऊपर तक गया। और फिर अब इसमें एक पैराशूट लगाते हैं जिसके द्वारा ये फिर नीचे आता है, जब ऊपर पहुंच जाता है तो एक ट्रेजेक्ट्री का पता चलता है, इसकी साउंड का पता चलता है, किस तरीके से ये ऊपर जाता है, क्या पाथ फॉलो करता है, इसी के कार्यक्रम में करते हैं। और इस तरीके से ये आगे भी करेंगे। नेक्स्ट टाइम जो है हो सकता है 5 किलोमीटर फिर 10 किलोमीटर का तैयारी करेंगे। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन से जो है इन लोगों का कोलैबोरेशन है हम लोगों का, और ये जो है बच्चे वहाँ पर भी जाते रहते हैं टेक्निकल ट्रेनिंग के लिए, वे लोग यहाँ आते हैं।
एक हमारी छोटा सा स्टार्टअप है। मैंने 2019 में आरसी कॉलेज से अपना बीटेक पास किया एंड उसके बाद हम लोग एक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के लिए अप्लाई कर रहे थे। 2022 में मेरे को फेब में रजिस्ट्रेशन मिला। उसके बाद हम लोगों ने डिसाइड किया कि नॉर्दर्न इंडिया जो हमारा पड़ता है उसके अंदर बहुत से लोगों को space science, technology, rocket technology के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती है। रादर देन कि हम लोग जब देखते हैं कि साउथ में जाएंगे, अगर साउथ इंडिया में जाते हैं, अधिकतर साइंटिस्ट वहीं से तो होते हैं। और अभी यूरोपियन कंट्री की बात करूं, बाहर के देशों में क्या हो रहा है, 6 क्लास से लेके अब क्लास तक सभी को space science and technology provide की जाती है। तो हमने ये जो है SK Gupta sir जो हमारे चेयरमैन सर हैं, उनकी हेल्प से मैंने एक आरसी कॉलेज में छोटा सा लैब डाला है।
तो जिसका नाम है स्पेस इनोवेशन रिसर्च सेंटर। हमारा मेन मोटिव ये है, हम लोग जो स्टूडेंट है, जो यूथ है, हमारा यूथ ऑफ इंडिया को हम जो है स्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में बताना चाहते हैं, उनको सिखाना चाहते हैं। अभी हमारा मेन मोटिव ये रहता है, हम छोटे छोटे कोर्सेज उनको प्रोवाइड कराते हैं, ट्रेनिंग प्रोवाइड कराते हैं। जैसे कि आपने अभी ये जो देखा है, ये एक साउंडिंग रॉकेट था। इसमें क्या होता है कि साउंडिंग रॉकेट को हम जब तैयार करते हैं, इसके अंदर हम फ्यूल, इंजन, जैसे कि।
uttrakhand में ओमिक्रॉन के मामले पाए जाने के संदेह की खबरें चल रही थी कि राज्य में पहला पॉजिटिव केस भी सामने आ गया है। स्कॉटलैंड से लौटी एक 23 वर्षीय युवती कोविड-19 के नए वेरिएंट से संक्रमित पाई गई है। इससे पहले Delhi से लौटे एक बुजुर्ग दंपति के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद उनके सैंपल को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा गया था। इसके बाद से ही uttrakhand का स्वास्थ्य विभाग ओमिक्रॉन के संदिग्ध केसों को लेकर अलर्ट मोड पर था। अब स्वास्थ्य विभाग ने राज्य में ओमिक्रॉन वेरिएंट के पहले केस मिल जाने की पुष्टि कर दी है। स्वास्थ्य विभाग की डीजी ने बताया कि 11 दिसंबर को टेस्टिंग के लिए लिए गए सैंपल की रिपोर्ट 12 दिसंबर को पॉजिटिव आने के बाद युवती को घर पर ही आइसोलेट किए जाने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही जिले की आईडीएसपी इकाई ने युवती को 14 दिन तक घर में ही आइसोलेट होने संबंधी पूरी गाइडलाइंस जारी की थी। बता दें कि uttrakhand में ओमिक्रॉन का ये पहला कंफर्म केस है। हालांकि इससे पहले कुछ मामले में संदेह की स्थिति बनी हुई है। uttrakhand की खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।